आइडिया वीडियो, जमात एक से दो के बच्चों की वालदा के लिए। अस्सलामुअलैकुम। आज की मीटिंग में आप सबका खैर मकदम है। उम्मीद है आपको पिछले हफ़्ते का आइडिया वीडियो पसंद आया होगा। चलिए आज के काम की शुरुआत करते हैं। पिछले हफ़्ते की हुरूफ पहचानने की सरगर्मी, पहली जमात और दूसरी जमात की वर्कशीट और पीने के पानी को साफ़ करने के अलग अलग और आसान तरीकों के बारे में हमने बात की थी। आपने घर जाकर बच्चों के साथ खेल खेला होगा। आपके तजुर्बात और ख्यालात के बारे में हमें ज़रूर बताएँ। तब तक हम ये वीडियो यहाँ रोक देते हैं। चलिए अब आगे की सरगर्मी करते हैं, जिसका नाम है करके देखते हैं। तमाम वालदा एक लकीर पर खड़ी रहें। हर वालदा के सामने कुछ फासले पर बाल्टी रखें। तमाम वालदा की आँखों पर पट्टी बांधें। अब हर वालदा के हाथ में लकड़ी दें। लीडर वालदा के एक, दो, तीन कहते ही तमाम वालदा अपने सामने रखी बाल्टी को ढूंढे और उसे लकड़ी से मारे। जो वालदा बाल्टी को लकड़ी से पहले मारेगी, वो फातेह होगी। तब तक हम ये वीडियो यहाँ रोक देते हैं। चलिए अब आगे की सरगर्मी करते हैं, जिसका नाम है कुछ नया सीखते हैं। बच्चों में कीड़े का इन्फेक्शन काफ़ी आम है और ये आसानी से फैलता है। ताहम ये बताना मुश्किल है कि ये इन्फेक्शन कितने आम हैं, क्योंकि इनमें अक्सर कोई अलामत नज़र नहीं आती है। आइए इसके बारे में इस वीडियो से मालूमात हासिल करते हैं। बच्चों के पेट में कीड़े होना। बच्चों में कीड़े का इन्फेक्शन काफ़ी आम है और ये आसानी से फैलता है। ताहम ये बताना मुश्किल है कि ये इन्फेक्शन कितने आम है, क्योंकि इनमें अक्सर कोई अलामत नज़र नहीं आती है। हर पाँच में से एक शख्स को कम से कम एक किस्म के कीड़े का इन्फेक्शन ज़रूर होता है और ये छोटे बच्चों में तो ज़्यादा आम समझा जाता है। ज़्यादातर कीड़े के इन्फेक्शन में कोई अलामत ज़ाहिर नहीं होती या ये अलामत इतनी हल्की होती है कि इन पर ध्यान नहीं जाता। ये इस बात पर मुनहसिर है कि आपके बच्चे को कीड़े का कौन सा इन्फेक्शन है और ये कितना शदीद है। कुछ आम अलामत ये हैं जो आपके बच्चे को हो सकती हैं, जैसे भूख ना लगना, मतली, उल्टी आना और कमज़ोरी महसूस होने लगती है। जब कीड़ों का लार्वा फेफड़ों तक पहुँच जाता है तो दमा भी हो सकता है। तकरीबन तमाम इन्फेक्शन का इलाज मुँह से लेने वाली दवाइयों से किया जा सकता है। आपके बच्चे को किस किस्म का इन्फेक्शन हुआ है, ये जानने के बाद ही डॉक्टर दवाएँ या कीड़े खत्म करने का इलाज डीवॉर्मिंग शुरू कर सकते हैं।
हमेशा इस बात का ख्याल रखें कि बच्चा साफ और खुश्क जगह पर खेले। अपने बच्चे को पानी वाली जगहों जैसे कीचड़, गड्ढों, झीलों या डैम के करीब खेलने ना दें। टॉयलेट इस्तेमाल करने के बाद हाथ अच्छी तरह धोएं। अगर आपका बच्चा बड़ा है तो उसे हर बार टॉयलेट इस्तेमाल करने के बाद हाथ धोना सिखाएं। बच्चे के नाखून छोटे और साफ रखें। कीड़ों के अंडे लंबे नाखूनों में फंसकर पूरे घर में फैल सकते हैं। फलों और सब्जियों को साफ पानी में अच्छी तरह धो लें। सब्ज पत्तों वाली सब्जियों को धोते वक्त खास ख्याल रखें क्योंकि इसमें मिट्टी और धूल लगी रह सकती है। हमेशा साफ पानी पिएं। आप पानी को उबाल सकते हैं या फिल्टर कर सकते हैं। इस वीडियो का फायदा आपको कैसे हो सकता है, इसके बारे में तमाम वालदा बारी बारी ग्रुप में बताएं। चलिए अब आगे की सरगर्मी करते हैं, जिसका नाम है घर जाकर बच्चों से करवाएं। घर की कुछ चीजें लें और एक टोकरी में रखें, जैसे टमाटर, साबुन, रुई, मोबाइल वगैरह। बच्चों को हर एक चीज के नाम की पहली आवाज कौन सी है पूछें। जैसे साबुन की पहली आवाज है सौ। इसके साथ ही पहली जमात की कौसे कज़ा में रंग भरने और दूसरी जमात की हर्फ और तस्वीर की जोड़ी लगाने की वर्कशीट घर पर बच्चों के साथ मुकम्मल करें। क्या बच्चे को इस सरगर्मी और वर्कशीट को करने में खुशी मिली? इस तजुर्बे को हमें जरूर बताएं। आज का दिलचस्प सवाल, तमाम वालदा आपस में बात करें और सवाल का जवाब तलाश करें। आज की सरगर्मियां यहाँ पर खत्म होती है। ऐसे ही नई मालूमात और सरगर्मियों के साथ अगले हफ्ते फिर मिलते हैं। तब तक के लिए अपना और बच्चों का ख्याल रखें। शुक्रिया।